Hello guys, this is Aditya Joshi, welcome back to our channel. Our Hell Week challenge is officially over और बहुत सारे बच्चों का उसमें बहुत अच्छा इंप्रूवमेंट आया था। किसी बच्चे को अभी भी वो स्टार्ट करना है तो कर सकते हो, not an issue, बस उसको ए टू जेड अच्छे से फॉलो करना। ये वीडियो उसके बारे में नहीं है, ये वीडियो MBBS abroad के बारे में होने वाली है। बहुत सारे बच्चों ने मुझे रीच आउट किया, बहुत सारे बच्चों ने गूगल फॉर्म भी भरा था जिसके थ्रू मैं और मेरी टीम तुम लोगों को गाइड कर रही थी फ्री में। देखो, let me just clarify a few things. मैं एजेंट नहीं हूँ, मैं तुम्हें एडमिशन नहीं दिला सकता, ना ही मैं तुम्हें एडमिशन दिलाने वाला हूँ। मैंने डे वन से तुम्हें बोला MBBS abroad should be your last last option, right? लेकिन मैं तुम्हें गाइड कर सकता हूँ सही चैनल्स के थ्रू जो तुम्हारा इंडियन एम्बेसी के साथ बातचीत करके एडमिशन करा सकते हैं। That is the most important thing. Secondly, let me just tell you, बहुत सारे बच्चों का ये डाउट था कि भैया आप MBBS abroad में थे पहले, आपने फिलीपींस में साइकोलॉजी मेजर कंप्लीट किया और उसके बाद वहाँ पे एमडी में थे, राइट? वहाँ के MBBS को एमडी बोला जाता है, वहाँ तीन साल का एमडी होता था। इंडिया में जैसे साढ़े पाँच साल का MBBS होता है ना वैसे, और डेढ़ से दो साल की साइकोलॉजी मेजर होती थी, तो टोटल वहाँ भी साढ़े पाँच साल लगना था वैसे तो, और मतलब इंडिया जितना ही टाइम लगना था वहाँ। लेकिन फिर मैंने एमडी लीव क्यों किया? बहुत सारे बच्चों ने मुझसे पूछा कि भैया आपने फिलीपींस लीव किया क्यों? यार मैंने इस पर ऑलरेडी वीडियो बना दी थी लंबी चौड़ी एक्सप्लेनेशन वाली, but the thing is, the short answer is मेरे साथ वहाँ पे फ्रॉड हुआ था, ठीक है। The thing is मेरे 12.5 लाख के आसपास रुपए वहाँ वेस्ट हो गए थे। एंड देखो, when I took admission there, हमारी फाइनेंशियल कंडीशन अच्छी नहीं थी, ठीक है। एजेंट्स ने मुझे बोला, घर परिवार में सबको बोला कि यार आपका वहाँ टोटल MBBS 30 लाख के अंदर में कंप्लीट हो जाएगा, which was a complete lie. हमको उस समय कुछ पता नहीं था उसके बारे में, मुझे कुछ भी आइडिया नहीं था MBBS abroad होता क्या है, क्या है क्या नहीं है। मुझे लगता था जैसा इंडिया में MBBS होता है वैसे ही होता है, बस बाहर सस्ते में हो जाता है। That is not the case यार। बाहर के जो कॉलेजेस होते हैं ना, majority of them are just money making institutions, और ये मेजरली एजेंट्स रन करते हैं, ठीक है। अब क्या होता है, फिलीपींस की अगर मैं बात करूँ तो जब मैं एडमिशन लेके बाहर गया था ना, पहली बात तो मुझे कुछ पता ही नहीं था कैसी चीज़ें फंक्शन करती है। वहाँ लैंड होने के बाद उन्होंने डॉलर्स मांगने स्टार्ट किए, ठीक है। उन्होंने 900, 1500 डॉलर्स मांगे, जो बोला इन्होंने एडमिनिस्ट्रेटिव चार्जेस है। बट फिर मुझे ना एक शक हुआ कि यार ये कुछ बच्चों से कम ले रहे हैं, कुछ बच्चों से ज़्यादा ले रहे हैं, ऐसा क्यों है? तो तब मुझे समझ आया कि यार ये डॉलर्स में से कट लेते हैं, अपना एडमिनिस्ट्रेटिव चार्जेस से अच्छा खासा कट लेते हैं, ये मुझे पता ही नहीं था। सेकेंड चीज़ भाई, कंसल्टेंसी फ़ीस ना इन्होंने कम करी थी बहुत बच्चों के लिए, मेरे लिए भी कम करी थी। बोला कि हम कंसल्टेंसी फ़ीस बहुत कम लेंगे, बहुत कम कंसल्टेंसी फ़ीस ली, लेकिन वहाँ लैंड होने के बाद इतना पैसा लेते गए कि मैं क्या ही कर सकता था। सेकेंडली भाई थर्टी लाख के अंडर में ना खाली ट्यूशन फीस थी, ये इन्होंने हमें बताया नहीं। वहाँ लिविंग एक्सपेंसेस इतने महंगे थे कि पर मंथ का खर्चा मेरा थर्टी थाउजेंड एक्सीड कर रहा था, पर मंथ का खर्चा। तो तुम देखो कितना मेरा पैसा तो ऐसे ही चले जाता लिविंग एक्सपेंसेस में। वहाँ पीने का पानी तुम्हें ख़रीदना पड़ रहा था, वहाँ खाना खाने की, खाना बनाने की मेस की फैसिलिटीज़ इतनी ख़राब थी कि तुम्हें कहीं बाहर से ही अरेंज करना पड़ रहा था, तो वहाँ पे ख-, पैसा जा रहा था। लिविंग एक्सपेंसेस में बाहर हॉस्टल में पता है क्या करते थे, हॉस्टल में वो लोग बारह से चौदह महीने का कॉन्ट्रैक्ट साइन करा देते थे कि भाई अब तो तुम्हें यहाँ रहना ही पड़ेगा, और धीरे धीरे करके फ़ीस बढ़ाते रहते थे, तो वहाँ से वो लोग पैसा कमा रहे थे। बहुत तरीके थे उनके पैसा कमाने के। देखो जो साइकोलॉजी मेजर का कोर्स था ना, उसको बी एस बोलते थे वहाँ, बैचलर्स कोर्स होता था ऐसा। तो साइकोलॉजी मेजर का जो हमारा कोर्स था उसके कंप्लीट होने से पहले ये लोग एम डी की फ़ीस मांगने लगे, that is proper M B B S जो वहाँ चालू होने वाला था तीन साल का, और एक साल की इंटर्नशिप होने वाली थी, ठीक है। तो इन्होंने क्या किया, पहले फ़ीस मांगने लगे ताकि बच्चे छोड़ के ना जाए, और बच्चों ने फ़ीस दे भी दी एमडी की। और फिर पता है, फिर पता चला कि यार ये तो वैलिड ही नहीं है। एनएमसी के रूल्स रेगुलेशंस के अकॉर्डिंगली आपको साढ़े चार साल की पढ़ाई और एक साल की इंटर्नशिप चाहिए, ठीक है। Twelve months rotational internship is necessary. वहाँ पे वो लोग वो दे ही नहीं रहे थे, लेकिन एजेंट्स बोलते गए वैलिड है, वैलिड है, हो रहा है, ये हो रहा है, वो हो रहा है, हमने मीटिंग करी है, हमने धरना दिया है, सब कुछ हो रहा है। वो झूठ पे झूठ बोलते गए। बात इतनी ज़्यादा बढ़ गई थी फिलीपींस में, जो जैसे इंडिया में एनएमसी होती है ना, वैसे फिलीपींस में चेड होता है, सी एच ई डी। भाई वो लोग चेड के ऑफिशियल नोटिसेस निकालने लगे खुद से, मतलब फेक नोटिसेस व्हाट्सएप ग्रुप्स में डालने लगे, फेक न्यूज़ बना के डालने लगे कि अब ये हुआ है, वो हुआ है, बस ताकि बच्चे रुके रहे, बच्चे पैसा देते रहे। जब बच्चे वहाँ से छोड़ के जाने लगे ना, तो वो लोग पता है क्या कर रहे थे, वो ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स मतलब टेंथ ट्वेल्थ की मार्कशीट देने से मना कर रहे थे ताकि बच्चा जाए ही ना। तो इस हद तक एजेंट्स हरकतें करते हैं। एंड that is, मैं सब कुछ बता भी नहीं सकता हूँ ऑनलाइन और मैं सब कुछ बता भी नहीं रहा हूँ यूट्यूब पे, but that is one of the reasons why I left Philippines, ठीक है। I had to leave Philippines 2023 में जैन फेब के आसपास मैं इंडिया वापस आया। I had to prepare for NEET और मेरे पास दो महीने ही थे NEET के लिए प्रिपेयर करने के लिए। That is why I had crack NEET in 2023 in two months. ऐसा नहीं कि मेरे को मन था, मेरे पास कोई और ऑप्शन नहीं था, ठीक है। इसलिए मैं फिलीपींस छोड़ के, MBBS abroad छोड़ के इंडिया में एडमिशन लेने आया था। You needed to hear this क्योंकि भाई बहुत सारे बच्चे अब MBBS abroad में एडमिशन लेने का सोच रहे हैं। तो मैं अपने एक्सपीरियंस के थ्रू तुम्हें बताता हूँ। ये ऑनलाइन जो बैठे हुए हैं ना इतने सारे सो कॉल्ड स्टूडेंट्स कि हम तुम्हारा एडमिशन डायरेक्ट करा देंगे, that is not true भाई। वो किसी ना किसी एजेंट या एजेंसी को सौंप देते हैं तुम्हें, and due to it what actually happens is कि वो मिडिल मैन की तरह काम करते हैं, उनको तो पैसा मिल जाता है, उनको उनका कट मिल जाता है। एक बच्चे से आराम से डेढ़ दो लाख रुपए कमा लेते होंगे वो।
इतना कट कमा लेते होंगे नहीं, कमा लेते हैं मिनिमम तीस चालीस पचास हज़ार और मैक्सिमम की तो लिमिट ही नहीं है। और उसके बाद वो तुम्हें हैंड ओवर कर देते हैं किसी एजेंट को, एजेंसी को, जो तुम्हारा एडमिशन करा देते हैं। Keeping all this in mind, बहुत कम एक्चुअली ऐसे चैनल्स हैं, एक्चुअली ऐसे लोग हैं जो एडमिशन आपका डायरेक्टली करा सकते हैं। जो लोग करा सकते हैं ना, उनके एम ओ you sign हो रखे होते हैं यूनिवर्सिटीज़ के साथ। ये चीज़ मुझे पहले पता ही नहीं थी। सेकेंडली, एजेंट्स ना ब्लेम गेम बहुत अच्छा खेलते हैं। आप इनके थ्रू एडमिशन ले लोगे, अगर कुछ भी ख़राब हो जाता है, कुछ भी गलत हो जाता है, तो ये कहेंगे मे-, मेरे को क्या, उसको कांटेक्ट करो, इसको कांटेक्ट करो, यहाँ वहाँ यहाँ वहाँ करते रहेंगे। मैं फिलिप, मुझे फिलीपींस छोड़े हुए इतना टाइम हो गया, मेरे ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स उन लोगों ने अभी तक रिलीज़ नहीं किए। टेंथ ट्वेल्थ की मार्कशीट्स वगैरह अभी तक मुझे नहीं दी। वो कॉल्स नहीं उठाते, वो रिस्पॉन्ड करना बंद कर देंगे, बहुत कुछ होता है, मैं सब कुछ बोल भी नहीं सकता हूँ, ठीक है, धमकी वमकी सब चलता है, ठीक है। इसलिए I just want you to be stay be safe यार। देखो तुम्हारे पेरेंट्स बहुत ज़्यादा पैसा, अगर कोई पेरेंट ये वीडियो देख रहा है तो आप लोग बहुत पैसा बटोर के, बहुत पैसा इकट्ठा करके आप एडमिशन्स दिलाते हो, राइट। इतना टफ है यार। अगर, अगर फाइनेंशियल कंडीशंस इतनी अच्छी होती कि इंडिया में प्राइवेट अफोर्ड कर सकते तो MBBS abroad का कोई ऑप्शन चूज़ ही ना करता। And that is the harsh reality, right. You are choosing MBBS abroad क्योंकि इंडिया में अफोर्ड नहीं कर सकते हैं। तो keeping all that in mind, I suggest कि स्टार्टिंग के ये मतलब ये शुगर कोटेड जो आपको डील्स देते हैं ना, इसके पीछे मत पड़ना कि हम बहुत सस्ते में आपका एडमिशन करा रहे हैं, बहुत कम आपसे एडमिशन फ़ीस ले रहे हैं, बहुत कम आपसे, आ, क्या, बहुत कम कंसल्टेंसी फ़ीस ले रहे हैं, आप दस हज़ार एडवांस में दे दो, उसके बाद तो हम कुछ पैसे ही नहीं ले रहे हैं। Not that it matters. अभी ये कम पैसा लेंगे, लैंड होने के बाद ये आपसे पैसा डिमांड करेंगे, और एक बार आप वहाँ चले जाओ तो फिर आप क्या ही कर सकते हो, आपको देना पड़ेगा। तो keeping all that in mind, I was a victim and that is probably one of the reasons why I don't suggest that you choose MBBS abroad instantly. MBBS abroad में ये नहीं कह रहा सब कुछ बेकार है, सब नेगेटिव है, नहीं, कुछ है ठीक ठाक जगहें, बट स्टिल यार कितनी कम है। And MBBS abroad has to be your last last option. बार बार मैं बोल रहा हूँ, बार बार मैं बोलता रहूँगा, इंडिया को कोई कम्पीट कर ही नहीं सकता है भाई। इंडिया का infrastructure, guideline, student to teacher ratio, medical facilities, exposure, उसको नहीं कर सकते आप कम्पीट। तो MBBS abroad has to be your last last option. And पहले इंडिया में फोकस करो, पहले NEET देने का ट्राई करो, NEET में क्रैक करने का ट्राई करो। If you have the resources, if you can afford private in India, go for it. MBBS abroad has to be your last last option, बार बार मैं बोल रहा हूँ। सेकेंडली, मैं एजेंट नहीं हूँ, मैं एडमिशन नहीं दिला सकता हूँ, I can only guide you, that is all, ठीक है। I can not give admission, I can only guide you. And even if I could, बहुत सारे लोगों ने मुझे अप्रोच किया था, I just told them straight away no, कि मैं इस चीज़ का पार्ट नहीं हो सकता हूँ। ठीक है, keeping all this in mind, I hope this video helped. अभी भी टाइम है NEET के लिए प्रिपेयर कर लो यार, give your best, push yourself, कुछ तो होगा, कुछ तो मिलेगा, है ना। गिव अप मत करो यार, जस्ट होप कि कुछ अच्छा हो जाए। नहीं होता है तो उसके बाद will see, will work out क्या कर सकते हैं, पॉसिबल ऑप्शंस क्या हैं। अगर आप ड्रॉपर नहीं हो, पहले बार NEET दे रहे हो, तो मैं तो सजेस्ट करूँगा एक बार ड्रॉप लेके दोबारा ट्राई करके देखो, क्योंकि इंडिया में हो जाता है तो उससे बेटर कुछ है ही नहीं। MBBS abroad में मेजॉरिटी ऑफ कंट्रीज़ में ना अब ड्यूरेशन भी बढ़ गई है, इंटर्नशिप इंक्लूड करानी पड़ी, फोर पॉइंट फाइव मंथ्स की पढ़ाई इंक्लूड करानी पड़ी, लाइसेंसिंग देने के लिए पहले एक लाइसेंसिंग एग्ज़ाम देना पड़ेगा वहाँ लाइसेंस एक्वायर करने के लिए, उसके लिए एक्स्ट्रा ड्यूरेशन हो गई। तो keeping all that in mind, MBBS abroad में ground reality जानना ज़रूरी है। एंड मैं तो सजेस्ट करूँगा India should be our primary option, MBBS abroad has to be our last last option. हमेशा की तरह I hope this video helped. Thank you.